जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेर लाडलो लाडलो, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ARMY ACADEMY पर। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली आप सभी जितने भी ssc gd की तैयारी कर रहे हैं लाडलो, आप एक गलती ना करो, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ssc gd 2021 की जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं आप ये गलती मत कर देना, इसलिए मैं स्पेशली ये वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि अब अंतिम समय आपके पास में बचा है। जैसे कि आप सभी को पता है किसी के पास में अब सात नौ दिन का, किसी के पास में सात दिन का, किसी के पास में दस से पंद्रह दिन का समय बचा है। आपको तो अंतिम समय कैसे तैयारी करें, ये वीडियो पूरा इसी पे आपके दो मिनट से ज़्यादा समय नहीं लूंगा मैं। कैसे तैयारी करें अंतिम में लाडलो, आप सभी को पता आखिरी बार सब पे भारी, अंत भला तो सब भला, अंत बुरा सब बुरा। आपकी पूरी मेहनत पानी में चली जाएगी अगर आखिरी समय को आपने सही से यूटिलाइज नहीं किया कि समय कम है, समस्या ज़्यादा है आपके पास। क्यों? क्योंकि इस बार सभी को समय हर बार की बजाय कम मिला है तैयारी करने के लिए। तो मुझे पता है आप में से कई बच्चे ऐसे हैं जिनके अभी बहुत सारे चैप्टर बाकी भी रह गए होंगे, कुछ कुछ मैथ में या जीके के कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो बाकी रह गए। अब अंतिम समय में कैसे तैयार करें, रिवीजन भी करना है। तो लाडलो जिसके भी सामने, जिस भी बच्चे के सामने ये समस्या आ रही है कि अब अंतिम समय बचा है, मैंने सिलेबस जैसे तैसे कर लिया या पूरा एक बार जितने कोशिश की उतनी कर ली, अब क्या करें। तो लाडलो अंतिम समय में देखो कैसे तैयारी करना है। हम हमारे अकेडमी में बच्चों को जो तैयारी करें वही मैं आपके समक्ष पेश कर रहा हूँ कि अकेडमी के बच्चे कैसे तैयारी करते हैं, अब कैसे करें तैयारी। तो लाडलो इसका आंसर सुनिए, मैं आपको बताता हूँ अब कैसे करें तैयारी का, और उसी प्रकार से हम बच्चों को करवाते हैं। देखो हमारे पास में जैसे अभी प्रेजेंट टाइम में एक सौ बीस बच्चे, जिसमें से ssc gd के लगभग चालीस बच्चे पेपर देंगे, बाकी जैसे आर्मी के हैं, नेवी, एयरफोर्स, उनके मिला के चालीस बच्चे से हैं। हाँ, टोटल पेपर देने वाले बच्चों की संख्या पहले पचपन थी, इनमें से पंद्रह बच्चों के कैंसिल हो गए, अब चालीस बच्चे पेपर देंगे। अब हम इनकी क्लासें करते हैं, मैराथन भी, लेकिन एक बात हम विशेष रूप से ध्यान देते हैं कि जिस बच्चे को जो चीज़ आती है हम उसकी क्लास उसके लिए नहीं लगाते। इसका आपको मैं एक वीडियो बना के प्रूफ भी दूंगा, लेकिन आपको बताता हूँ क्या करना है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि रिवीजन करने बैठते हैं कि मैं रिवीजन कर लूँ वापस पूरा का पूरा। बेटा अब मान लो कि आप मैथ के एक सपोज करते हैं कि पंद्रह चैप्टर है, इनमें से दस आपको आते हैं, तो बेटा आप पाँच का ही रिवीजन करिए। जो आते हैं इनको बस नॉर्मली हल्के में पढ़ लीजिए, एक बार आंख से निकाल लीजिए। इन पांच पे फोकस करिए जो आपको नहीं आते। आपको इनको पूरों को पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरों को पढ़ने की जरूरत नहीं है।
इसीलिए इन पांच को ज़्यादा टारगेट करिए। तैयारी करने का अंतिम समय में सबसे खास तरीका ये होता है कि जो चैप्टर आपका कंप्लीट नहीं हुआ या लगता है कि आपका ये चैप्टर, ये पोर्शन थोड़ा सा कमज़ोर है, उस पर ज़्यादा फोकस किया जाता है, ना कि संपूर्ण रिवीजन पे। ये बात ध्यान रखिए, संपूर्ण रिवीजन का तो कोई लेना देना ही नहीं है। संपूर्ण रिवीजन, रिवीजन का मतलब ये नहीं कि आप इनकी प्रैक्टिस करते हो उतनी इन चैप्टर, अगर ये दस आते हैं तो इनकी हल्की हल्की प्रैक्टिस कर लीजिए, वो आपकी प्रैक्टिस modal paper के माध्यम से हो जा रही है। modal paper में अगर कहीं प्रॉब्लम आ रही है तो उसको सोल्व कर लीजिए, बाकी इन पे ज़्यादा फोकस ना करिए। फोकस अब आपके पास में अंतिम के पाँच से सात दिन बचे हैं, तो जो चीज़ें नहीं आती उनको क्लियर करिए बेटा। हाँ, एक साथ में एक चीज़ और, और जो चीज़ आती है वो आपकी क्लियर होनी चाहिए। ये नहीं कि इसमें भी ना और उसमें भी ना, दो नावों में पैर रख दोगे तो बीच में से फट जाओगे भाई। तो इसलिए जो भी टॉपिक आप क्लियर करते हो, टॉपिक टू टॉपिक, वो बढ़िया से क्लियर करना है कि उसमें ऐसा रहे कि 90% चांस रहे कि अब इस टॉपिक का क्वेश्चन अगर आया तो मैं गलत आंसर नहीं दूंगा। ठीक है, तो इसी प्रकार आप क्या करिए, जो नहीं आते इनका अच्छे से रिवीजन करिए और जो आते हैं उनका नॉर्मल रिवीजन करिए। ऐसा नहीं बोला बिल्कुल नहीं, लेकिन नॉर्मल रिवीजन आपका modal paper से हो जा रहा है। तो अगर आप modal paper में उन चैप्टर के क्वेश्चन इजीली सोल्व कर पा रहे हो तो इसका मतलब है कि आपको उनकी रिवीजन करने की जरूरत नहीं है। बस हल्का सा उनका जो भी उनके जो बेसिक फॉर्मूले हैं, जो उनका बेसिक कॉन्सेप्ट है, उसको एक बार सोते समय या किसी भी समय देख लीजिए। यानी दिन में उन टॉपिक के लिए मात्र एक डेढ़ घंटे का ही समय लगाइए। बाकी समय जो चीज़ें कंप्लीट नहीं हो रही है, आपसे कवर नहीं हो पा रही है, उन पे फोकस करिए और उनको कवर करिए बेटा। आखिरी समय आप ये नहीं सोचे कि यार मैं कैसे करूं। एक बात और बता दूं लाडलू, अगर आपको नहीं पता कि आपके कितने नंबर बन जाएंगे तो COMMANDO ACADEMY का एप्लीकेशन है, यूट्यूब PLAY STORE पे जाइए, COMMANDO ACADEMY application download कर लीजिए। और मात्र आप सभी के लिए स्पेशल ssc gd के छात्रों के लिए मात्र टेस्ट सीरीज है हमारी जो ssc gd वाली, मात्र पचास रुपये में कर दी गई है। जल्दी से एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और वहां से जाके आप टेस्ट देखिए, देखिए कि आपके कितने नंबर आते हैं। तो लाडलो सबसे खास बातें ये। अब क्या करना है, इसी प्रकार चाहे रीजनिंग ले लो, जैसे मैंने मैथ का दिया, इसी प्रकार हिंदी लीजिए। लाडलो हिंदी में अंतिम समय में रिवीजन किस बात का करोगे, आपको याद करनी है हिंदी में तो ज़्यादातर याद करनी है और वाक्यों में गलती देखनी है, तो इनका कोई रिवीजन नहीं होता। इसकी होती है प्रैक्टिस और दूसरा होता है याद करना। किसको, जैसे पर्यायवाची, वन वर्ड, विलोम शब्द, इन चीज़ों को याद करना, समानार्थ, एकार्थ, एक लाइन के लिए एक शब्द, ये चीज़ें याद करनी पड़ेगी, याद करने की है ये, ठीक है। <laughs> रिवीजन नहीं है ये, याद करना है। तो इनको और तगड़े से याद करिए। एक एक बार आपने पहले पढ़ लिया होगा, अब तगड़े से याद करते करते आगे बढ़िए ताकि अच्छे नंबर हिट कर पाओ लाड लो। बाकी जो हिंदी में जो ग्रामर है, जो व्याकरण है, उसकी मात्र प्रैक्टिस करिए।
क्यों? और modal paper से प्रैक्टिस करिए, आप संधि फंदी के उनके चैप्टर में फंस जाओगे। आप क्या करना है, या तो किरण पब्लिकेशन की आपके पास में बुक होगी या कोई और बुक होगी जिसमें से आपको क्या करना है लाडलो, इसका रिवीजन करते रहना है। तो ऑटोमेटिकली ही आपकी तैयारी बहुत ही शानदार लेवल पे चली जाएगी। इस प्रकार से तैयारी करिए। अगर आप चाहते हो कि आपका अंतिम समय में तैयारी गजब की हो तो उन टॉपिक्स पे कम ध्यान दो जो आपको आते हैं, उन टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस करो जो नहीं आते। ज़्यादातर बच्चे क्या करते हैं, जो नहीं आता है ना उस टॉपिक को अभी भी नहीं देखते, बोलते हैं तो नहीं आ रहा इसका नहीं बनेगा। अरे इसको बनाना है भाई, एग्जाम के दबाव में इजीली आप सीख जाओगे। जब एग्जाम का फोकस होता है तो कोई भी चीज़ आसानी से सीखी जा सकती है। ज़्यादा ऐसे नहीं करना अरे एग्जाम आ गया एग्जाम आ गया, ना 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 ना, उससे कुछ नहीं होगा। तो इस प्रकार तैयारी करोगे तो ये हंड्रेड परसेंट मान लीजिए कि आपका जो क्वेश्चन मार्क चल रहा है ना दिमाग में, ये इस प्रकार में बदल जाएगा। ठीक है, बहुत ही शानदार तरीका बताया मैंने सटीक तैयारी करने का। बाकी आपका जीवन है, इच्छा आपकी अच्छी लगी वो बात तो ऐसे कर लीजिए, बाकी जैसे आप करते आ रहे हो कर लीजिए लाड। जय हिंद, जय भारत।